लिकिंग 2009 में सेकंडेर केमिस्ट्री के प्रेपर में कुछ इक्वेशन आई भी बैलन्स करने को तो जैसे के कैल्शियूम सल्फेड 2H2O इफसम सॉल्ट 100 डिग्री सेंटिक्रेट पे अगर हीट अप करतें तो क्या बनता है? प्लास्ट्र ऑफ पैरिज इसका फार्मोला होता है CSO4 2.H2O और 3 वाटर के मॉलीक्यूल निकलता है तो अब इसमें जहन में यह रखिएगा कि जब यह 100 डिग्री सेंटिक्रेट पे बॉयल होना है तो प्लास्ट्र ऑफ पैरिज सो बनना है आपकोर्स वाटर अलग हो जाएगे जना आप बोरिक एसेड में जब 100 डिग्री सेंटिक्रेट पे हम हीट करते हैं तो इसमें से भी H2O कम होगा है याई दो हैट्रोजन एक ऑक्सीन और बनेगा मैटाबोरिक एसेड अल्टू-ओ-थी-NH2O में अगर नाइट्रोजन एड़ अड़ परते हैं तो तो देख अल्मूनियम और नाइट्राइड अल्मूनियम के ऐलेंजी प्लैसरी नाइट्राइड के मैने सरी यह को बनी चाहते हैं और हमारे पास दूसरी बायो प्रोड़क्स भी बनती हैं यहाँ पर रियक्शन में लैट पर कारवन दीजाँ बैलन्स में यह इक बैलन्स को कर दीजाएगा एक और बड़ अच्छा रियक्शन होता है अल्मूनियम के साथ अगर आप सोडियम हैड्रोकसाइड और वाटर में आएगे तो सोडियम अलुमिनेड प्लस हाड्रोचन में इसको नहीं तो यह 2009 में कुछ बड़े इंपॉर्टर्ट रियक्शन आये थे लेफ्ट साइड को डीवीटी राइड बेलेंस करने होती है तो इसके जितने पास विवर्ट में आए मैं करवा दोगा ताके अच्छा है आपको प्रेक्टिस होजें सेकेडर के हैसाब से भी थेंक्स